हेलो बच्चों, क्या हाल है? आशा करते हैं सभी लोग अच्छे होंगे और सही से पढ़ाई कर रहे होंगे। तो आज के वीडियो में हम लोग बात कर लेते हैं एक समीकरण के बारे में जिसे हमें बैलेंस करना है आयन इलेक्ट्रॉन विधि द्वारा। और ये आपका क्लास 11 का सेकंड पेपर का फर्स्ट चैप्टर का आपका इक्वेशन है। तो इस इक्वेशन में हमें आयन इलेक्ट्रॉन विधि द्वारा बैलेंस करना है। तो हम सबसे पहले क्या करेंगे, जो ये आयनिक समीकरण दी गई है इसके दो अर्ध समीकरण बनाएंगे। तो पहला अर्ध समीकरण बनेगा आपका C R two O seven double minus से आपका बन जाएगा C R three plus ion के बीच में, ठीक है। पहला अर्ध समीकरण ये बन जाएगा। कहने के मतलब सजाती सजाती परमाणुओं के बीच में कॉम्बिनेशन बना के आपको अर्ध समीकरण बनाने हैं, ठीक है। और इसके बाद में जो दूसरा समीकरण बनेगा वो बनेगा आई माइनस से आई टू के बीच में। तो इस तरीके से सबसे पहले हमें दो अर्ध समीकरण बना लेना है। ये आपका अर्ध समीकरण पहला हो जाएगा, ये अर्ध समीकरण आपका दूसरा हो जाएगा, ठीक है। अब इसके बाद में ये देखना है कि किस अर्ध समीकरण में ऑक्सीकरण हो रहा है, किस में अपचयन। तो यहाँ पर देख सकते हैं माइनस से जीरो यानी कि इंक्रीज हो रहा है, अर्थात यहाँ पर आपका होगा ऑक्सीकरण का प्रक्रम, ठीक है। तो ये नीचे वाला आपका अर्ध समीकरण ऑक्सीकरण प्रक्रम का है। ऊपर वाले में अगर देखा जाए तो सी आर टू सेवन में क्रोमियम की ऑक्सीकरण संख्या प्लस छः आएगी, ठीक है। तो यहाँ पर अगर हम चाहें तो लिख सकते हैं प्लस छः और यहाँ देख सकते हैं प्लस तीन। तो ऑक्सीकरण की संख्या में कमी हो रही है, तो जब ऑक्सीकरण संख्या में कमी होती है तो वहाँ पर आपकी जो प्रक्रिया होती है वो रिडक्शन की होती है, यानी कि अपचयन की होती है। अब इसके बाद में हम क्या करेंगे, दोनों अर्ध समीकरणों को संतुलित करेंगे, ठीक है। तो दोनों अर्ध समीकरणों को संतुलित करेंगे, इतना हम मान लेंगे स्टेप फर्स्ट के अंतर्गत था। तो फर्स्ट में हमने क्या करा, दो अर्ध समीकरण बनाए और ऑक्सीकरण अपचयन क्लियर किया। सेकेंड स्टेप में हम ये करेंगे कि दोनों उपरोक्त अर्ध समीकरणों को हम संतुलित करेंगे, ठीक है। तो सबसे पहला आपका अर्ध समीकरण है C R two O seven double minus से C R three plus ion के बीच में, ठीक है। तो यहाँ पर देख सकते हैं सेंट्रल आपका जो एटम है वो क्रोमियम है, तो यहाँ पर दो क्रोमियम है और इधर एक क्रोमियम है, तो हम क्रोमियम को बैलेंस करने के लिए दो से गुणा कर देंगे, ठीक है। उसके बाद में ऑक्सीजन परमाणु बैलेंस करेंगे, तो ऑक्सीजन परमाणु को बैलेंस करने के लिए हम एच टू ओ के अणु जोड़ते हैं, वो भी आवश्यकता अनुसार। तो अगर सात ऑक्सीजन इधर है तो हम सात एच टू ओ इधर जोड़ देंगे, ठीक है। और इसके बाद में हाइड्रोजन को संतुलित करने के लिए हम एच प्लस आयन जोड़ते हैं, वो भी आवश्यकता अनुसार। तो इधर सात दूना चौदह आपके हाइड्रोजन है, तो हम यहाँ पर क्या करेंगे, चौदह हाइड्रोजन और जोड़ देंगे, जिससे कि हाइड्रोजन भी बैलेंस हो जाएंगे। अब आपका बच्चा आवेश तो इधर माइनस का दो प्लस का चौदह, चौदह इंटू प्लस एक यानी प्लस का चौदह माइनस का दो, तो बचा कितना, प्लस का बारह, और इधर दो इंटू तीन यानी कि प्लस का छः। तो हम क्या करेंगे, छः इलेक्ट्रॉन इधर ऐड करेंगे और अपचयन प्रक्रिया में जो इलेक्ट्रॉन है वो अभिक्रिया के बाईं तरफ ऐड करे जाते हैं, ठीक है। तो इतना करने से ये आपका अर्ध समीकरण संतुलित हो जाएगा। अब दूसरा समीकरण है जिसमें से I minus equal to I two. अब इसमें क्या करना है, आपको सबसे पहले आयोडीन बराबर करना है, यानी कि आई परमाणु, तो इधर आपका दो आयोडीन के परमाणु है और इधर एक है, तो यहाँ पर हम दो से गुणा कर देंगे। अब इधर टू इंटू माइनस वन मतलब आवेश इधर कितना है, माइनस दो, ठीक है, इधर है जीरो, तो हम इधर दो इलेक्ट्रॉन जोड़ देंगे, जिससे कि क्या होगा, आवेश बराबर हो जाएगा। इसको इक्वेशन हम थर्ड मान लेते हैं और इसको इक्वेशन हम मान लेते हैं फोर्थ। अब ये दोनों अर्ध समीकरण हो चुके हैं संतुलित। अब इसके बाद में हम क्या करेंगे, इन दोनों अर्ध समीकरणों को उचित संख्या से गुणा करेंगे, जिससे कि क्या हो, जो भी आपके इलेक्ट्रॉन हैं वो कैंसिल आउट हो जाए, ठीक है। तो ऊपर इलेक्ट्रॉन है छः, नीचे इलेक्ट्रॉन है दो, तो हम नीचे वाले इक्वेशन को तीन से गुणा कर देंगे, ऊपर वाले इक्वेशन को एक से गुणा कर देंगे, ठीक है, और उसके बाद में जोड़ के लिख देंगे, ठीक। तो यहाँ पर ये स्टेप थर्ड मान लेते हैं, यहाँ पर स्टेप थर्ड हो गया, ठीक है। तो देखो एक का गुणा सी आर टू सेवन से होगा, फ़र्क नहीं पड़ेगा, यानी C R two seven same ऐसे ही आ जाएगा, प्लस अब तीन से गुणा करा जाएगा टू आई माइनस का, तो यहाँ हो जाएगा सिक्स आई माइनस, ठीक है, प्लस इसके बाद में चौदह एच प्लस सेम रहेगा। अब छः इलेक्ट्रॉन इधर थे, लेकिन दो से गुणा इधर किया गया जाएगा जब दो इलेक्ट्रॉन का, तो यहाँ भी छः इलेक्ट्रॉन हो जाएंगे, ये भी छः इलेक्ट्रॉन हो जाएंगे, मतलब कैंसिल हो जाएंगे। अब बचा क्या, तो अब अभिक्रिया के बाईं तरफ कुछ नहीं बचा। अब दाहिनी तरफ देखते हैं, तो दाहिनी तरफ आपका two C R three plus ion already same जैसा था वैसा ही रहेगा, और इसके बाद में इस इक्वेशन में गुणा किया जाएगा, कितने से, इस इक्वेशन में गुणा किया जाएगा आपका तीन से, तो इधर आ जाएगा थ्री आई टू, ठीक है, और लास्ट में आपको क्या करना है, सेवन एच टू ओ लिख देना है, ठीक है। तो इस तरीके से ये जो आपकी समीकरण मिली वही आपकी संतुलित समीकरण होगी, और इसमें क्या किया गया है आपने देख लिया है। तो इस तरीके से आप किसी भी आयनिक समीकरण को आसानी से आयन इलेक्ट्रॉन विधि द्वारा संतुलित कर सकते हैं। अगर आपको ये प्रोसेस इजीली समझ में आ गया है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें, जिससे कि इसी तरीके के जो भी आपके पास में वीडियो डाले जाएं नोटिफिकेशन के तहत जानकारी मिल सके। धन्यवाद।